जलंधरपुर नाम के गांव में कीर्ति और बालू नाम के अनाथ बच्चे रहा करते थे। वे दोनों गांव में पेंटिंग का काम कर पैसे कमाया करते। एक दिन स्वामी जी की सहायता करने पर उन्होंने बच्चों को जादुई ब्रश तोहफे में दिया था। उस ब्रश से बच्चों ने गरीब लोगों की और गांव में कई लोगों की मदद की थी, जिस वजह से बालू और कीर्ति ने उस गांव में अच्छा नाम कमाया था। इसी कारण गांव वाले बालू और कीर्ति को बहुत प्यार किया करते थे। यूं दिन बीत रहे थे। एक दिन उसी गांव का रहने वाला जेसीबी ड्राइवर रमेश कीर्ति और बालू से मिलकर ऐसे कहता है, बच्चों, तुम दोनों के पास जादुई ब्रश है ना? फिर भी तुम दोनों हर रोज अड्डे पर जाकर किसी के काम पर बुलाने की क्यों राह देखते हो? इसकी जरूरत क्या है? तुम्हारे पास जो जादुई ब्रश है उससे किसी पुरानी दीवार या पुराने वस्तुओं पर घुमा दो तो तुम्हें पैसे मिल सकते हैं ना? तब तुम्हें काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और कोई तकलीफ भी नहीं होगी। रमेश की कही बातें सुनकर कीर्ति और बालू एक दूसरे की ओर देखकर हंसने लगे। तब बालू ने उनसे कहा,
अंकल, क्या आप जानते नहीं कि ये एक जादुई ब्रश है? इसे सिर्फ मुसीबत में रहे लोगों की मदद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लालच के चलते इसका मन मर्जी इस्तेमाल करो तो ये किसी काम का नहीं रहेगा। ऐसे बार बार करो तो इसकी जादुई शक्तियाँ चली जाती हैं। इसीलिए हम इसका इस्तेमाल मुसीबत में रहे लोगों की मदद के लिए करते हैं, खुद के स्वार्थ के लिए कभी नहीं किया और न कभी करेंगे। समझे अंकल?
इतने में कीर्ति ने भी उनसे कहा, अंकल, कुछ दिनों पहले एक आदमी ने लालच के चलते हमारा ब्रश चुराया। इसी लालच के चलते उन्हें ऐसे लगा जैसे पुराने चीज़ों पर ब्रश घुमाने से सोना हो जाएगा और ऐसा सोचकर उन्होंने खुद का घर ही जला दिया। उसके लालच की वजह से आज उसके पास कुछ है तो वो उसका जला हुआ घर। इसीलिए हम ऐसी कोई गलती नहीं करना चाहते। वैसे भी हर रोज इस तरह जाकर काम करना हम दोनों को बहुत अच्छा लगता है।
बच्चों, तुम्हारी सोच से मैं बहुत प्रभावित हूँ। तुम दोनों बहुत आगे बढ़ोगे। आज के बाद कभी खुद को अकेला मत समझना। तुम्हें जब भी किसी चीज की जरूरत हो तो तुम्हारा भला चाहने वाला मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा।
रमेश की कही बातें सुनकर कीर्ति और बालू बहुत खुश हुए। तब कीर्ति ने उनसे कहा, आपके साथ देने वाली बात सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा अंकल। हमें जब भी किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी तो हम आपके पास ज़रूर आएंगे, अपने परिवार का सदस्य मानकर।
ऐसे कीर्ति ने कहा। उस दिन से रमेश उन दोनों के साथ बहुत अच्छे से रहने लगा। इस तरह कई दिन बीत जाते हैं। रमेश अपने जेसीबी की सहायता से बहुत काम कर रहा था, इसलिए उसने बहुत पैसे कमाए थे। रमेश की इस तरह प्रगति देखकर उस गांव के कुछ लोग उससे जलने लगे थे। यूं ऐसे में एक दिन रमेश ने अपना काम खत्म कर जेसीबी को आंगन में खड़ा कर सो रहा था। अगली सुबह उठकर किसी और गांव जाने के लिए जैसे ही वो बाहर आया, उसने देखा जेसीबी सारा जला हुआ था। ये देखकर रमेश जोर जोर से रोने लगा।
हाय, किसी ने मेरे जेसीबी को जला दिया। अभी अभी तो मैं कर्ज से थोड़ी मुक्ति पा रहा था, अब इस जली हुई जेसीबी से मैं काम कैसे करूँगा? अपने परिवार का पालन पोषण कैसे करूँगा? मुझी पर निर्भर मेरे परिवार का क्या होगा अब?
इस तरह रमेश अपने जले हुए जेसीबी के सामने खड़ा रो रहा था। रमेश के जेसीबी के जलने की खबर गांव में एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे होते हुए कीर्ति और बालू तक पहुंची। वे दोनों तुरंत रमेश के पास गए। रोते हुए रमेश ने बच्चों से कहा,
देखा कीर्ति और बालू, अभी अभी तो मैं कुछ पैसे कमाने लगा था, पर लगता है किसी को ये बात बर्दाश्त नहीं हुई, उसने मेरी जेसीबी जला दी। अब मैं क्या करूँगा?
यूं रो रहे रमेश के पास कीर्ति गई और उसने कहा, अंकल आप चिंता मत कीजिए, लगता है आपकी बढ़ोतरी देखकर किसी जलने वाले इंसान ने ही आपका पतन देखना चाहा होगा। हमें यूं हार नहीं मानना चाहिए अंकल, हमें और भी ऊंचा उठकर दिखाना चाहिए। हमारे पास रही इस जादुई ब्रश से हम इस जेसीबी को जादुई मनी जेसीबी बना देंगे। जब आप इस मनी जेसीबी को लेकर गांव में घूमेंगे तब जिसने भी ये किया होगा वो शर्म से मर जाएगा। ऐसे कीर्ति ने समझाया। कुछ समय बाद बालू ने उस जादुई ब्रश से जेसीबी पर पेंट की तरह घुमाया। तुरंत जली हुई जेसीबी जादुई मनी जेसीबी में बदल गई। ये देखकर गांव वाले हक्के बक्के रह गए। उस दिन से कीर्ति और बालू पेंटिंग का काम छोड़कर रमेश के साथ जेसीबी चलाना सीख रहे थे। यूं ही कुछ दिन बीते। कीर्ति और बालू ने अपने पास जमा किए हुए कुछ पैसों में से कुछ खर्च करने के लिए रखे और बाकी पैसों से अपने लिए जेसीबी खरीदी। उसी जेसीबी से गांव में अब वो काम कर रहे थे। इस तरह जेसीबी से गांव में काम करते करते उन्होंने पैसे कमाए। उन कमाए पैसों में से वे गरीब लोगों की मदद भी करते थे। अरुंधतिपुर नाम के एक गांव में बालू और कीर्ति नाम के दो गरीब बच्चे अपनी माँ लक्ष्मी के साथ रहा करते थे। वे इतने दीन थे कि पेट भर खाने के लिए अन्न भी नहीं हुआ करता था। यूं ही दिन काट रहे थे। एक दिन कीर्ति ने अपनी माँ से पूछा, माँ, बहुत भूख लगी है। पिछले दो दिन से आपने हमें ठीक से खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया माँ। अब भूख बर्दाश्त नहीं होती। ऐसे कीर्ति ने कहा। बेटा, थोड़ा सब्र रखो। मैं पिछले दो दिनों से तुम दोनों के लिए कुछ न कुछ लाने की कोशिश कर रही हूँ, पर कहीं से कुछ मिल नहीं रहा। आज मैं चाहे जो भी हो जाए, कुछ न कुछ लेकर आऊंगी खाने के लिए। ऐसे माँ ने समझाया। तभी बालू ने भी माँ से पूछा,
कैसे लाओगी माँ? अगर ला सकती, दो दिनों से हम दोनों भूखे हैं, तभी ला देती ना। है ना माँ? मुझे लगता है बाहर शायद आपकी कोई भी किसी भी तरह की मदद नहीं कर रहा, तभी तो आप हमारे लिए कुछ भी नहीं कर पा रही हो माँ।
तू सही कह रहा है बेटा, कई लोगों से कई तरह से पूछ कर देखा, पर कोई फूटी कौड़ी भी नहीं दे रहा। कोई काम कर पैसे कमा कर तुम दोनों का पेट भरना भी चाहूं, पर कोई मुझे काम भी नहीं दे रहा। तुम्हारे बाबूजी के चले जाने के बाद अगर हमारे पास कुछ बचा है तो ये टूटा फूटा घर ही, इसके अलावा कुछ नहीं। तुम दोनों को इस तरह हर रोज भूखा देखकर मेरा हृदय पसीज जाता है, पर मैं कुछ नहीं कर पा रही, बहुत निस्सहाय हूँ। अपने ही बच्चों के लिए मैं कुछ नहीं कर पा रही। ये सोच बार बार मुझे अंदर से खोखला कर रही है।
माँ, इतने दिनों से हम आपकी तकलीफ को नहीं समझ पाए। अब हमें समझ आ रहा है कि तुम हमारे लिए कितनी दुखी हो रही हो। माँ, तुम्हारी कई कोशिशें बेकार गई है ना। अब से हम तीनों मिलकर कोशिश करेंगे, देखते हैं कोई फायदा होगा अगर।
ऐसे कीर्ति ने कहा। कीर्ति की बातें सुन लक्ष्मी ने कहा, तुम दोनों अभी बहुत छोटे हो, अपनी आंखों के सामने ही तुम दोनों को तकलीफ में कैसे देख सकती हूँ? भला मैं तुम दोनों से काम कैसे करवाऊं?
अब भी तो हम तकलीफ में ही है ना माँ। पेट भर खाने के लिए इस तरह हर चीज के लिए तकलीफ ही तो झेल रहे हैं ना। अब इसमें नया क्या है माँ? ऐसे में तकलीफ झेलेंगे तो क्या फर्क पड़ेगा माँ? ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, बदन में दर्द होगा, इतना ही ना। हम कितनी भी मेहनत कर ले कुछ नहीं होगा माँ। हर दिन पेट भर खाना मिले काफी होगा।
बालू की बातें सुनकर लक्ष्मी को बहुत दुख हुआ। माँ, इतने दिनों से हम आपको गलत समझ रहे थे, हमें माफ कर दो माँ। अब हम तीनों कल से साथ में काम करेंगे और पैसे कमाएंगे।
ऐसे कीर्ति ने कहा। तुम मुझसे माफी क्यों मांग रही हो? तुम दोनों मेरे बच्चे हो, तुम जो भी कहोगे मुझे बुरा नहीं लगेगा। तुम दोनों के बगैर तो मैं जिंदा भी नहीं रह सकती।
ऐसे लक्ष्मी ने कहा। उसके अगले ही दिन से लक्ष्मी, कीर्ति और बालू कोई न कोई काम ढूंढने के लिए निकल पड़े। बहुत कोशिश करने के बाद भी उन्हें कोई काम नहीं मिला। घर वापस लौटकर बालू ने कीर्ति से कहा,
दीदी, हमें कोई भी कोई काम नहीं दे रहा ना, इसलिए मैं कुछ सोच रहा था।
क्या सोच रहा था भाई? कीर्ति ने जानना चाहा।
माँ भी यही है, इसलिए मैं बता रहा हूँ।
हमें कोई काम नहीं दे रहा ना, इसलिए हमें खुद ही पैसे कमाने का कोई जरिया ढूंढना होगा। अपने घर के आसपास वैसे भी खाली जगह है ना, क्यों ना हम वहाँ पर सब्जियाँ और फल उगाएं। जब फूल और सब्जियाँ उग जाएंगी तब हम उन्हें मार्केट में बेचा करेंगे। अब वैसे भी बारिश का मौसम है ना, अब अगर हम बीज बोएंगे तो पौधे जल्दी उगेंगे माँ।
तुम्हारी सोच तो बहुत बढ़िया है बालू, मैं कल ही पौधे लाकर लगाती हूँ। पर बारिश के मौसम से मुझे घबराहट सी होती है। बारिश के होते ही अपना घर स्विमिंग पूल बन जाता है और जब बारिश हो जाए तो जगह जगह पर बकेट पतीले रखकर उसके भरने का इंतजार करते रहेंगे। इसीलिए मुझे बारिश के मौसम से डर लगता है। हर बरसात से मुझे तुम दोनों को बचाना होता है।
ऐसे लक्ष्मी ने कहा। माँ, इतने दिनों से हमारे पास कोई काम नहीं था, पर अब जैसे भाई ने बताया, फल और सब्जियों के पौधे लगाकर हमें उन्हें बेचकर पैसे कमाने हैं और उन कमाए पैसों से हम घर की मरम्मत करवा सकते हैं माँ। बस एक बार जब पेड़ पौधे उग जाएंगे हमारी तकलीफें खत्म हो जाएंगी माँ। कीर्ति ने भरोसा दिलाया। अगली सुबह जैसे उन तीनों ने सोचा था, उन तीनों ने कुछ फल और सब्जियों के पौधे लेकर आए और उन पौधों को अपने आंगन में बो दिया। कुछ ही समय में बरसात शुरू हुई। वे तीनों खुद को बरसात से बचाने के लिए एक कोने में बैठ गए। जहाँ पानी टपक रहा था वहाँ पर बर्तनों को रख दिया।
माँ, सुबह से हो रही बरसात की वजह से हम ऐसे ही बैठे हैं, मुझे बहुत भूख लगी है।
कीर्ति ने भी हामी भरते हुए कहा, हाँ माँ, मुझे भी बहुत भूख लग रही है।
हाय मेरे बच्चों, इस बरसात के चक्कर में मैं भूल ही गई कि तुम दोनों ने खाना नहीं खाया। मैं अभी कुछ इंतजाम कराती हूँ।
तुरंत लक्ष्मी ने घर में बनाया हुआ खाना उन दोनों बच्चों को दिया। टपकते हुए घर में ही बैठे बैठे कीर्ति और बालू ने खाना खाया। यूं ही समय बीत रहा था। घर के आंगन में लगे पौधों को अब फल और सब्जियां उग गए थे।
हमारी तकलीफें दूर होंगी माँ, कुछ सब्जियां उगाई हैं, चलो जल्दी से उन्हें मार्केट में बेच कर आते हैं माँ।
कीर्ति के कहने पर तुरंत उन लोगों ने सब्जियां और फल ठेले पर रखकर मार्केट में बेचे। उन्हें उनसे पैसे मिले। उन कमाए पैसों से उन लोगों ने अपने लिए जरूरत का कुछ सामान खरीदा। तो इस तरह अपने घर के आंगन में फल और सब्जियां उगाकर उन्हें मार्केट में बेचकर उनसे पैसे कमाकर तीनों अपने स्वयं कृषि से ही अपना घर चला रहे थे। धीरे धीरे उनके जीवन की नैया पार हो रही थी।